नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA_Academy पर। देखिए, हमारा ये Ghatna_Chakra के आधुनिक भारत के इतिहास का डिस्कशन चल रहा है, जिसमें फ़िलहाल आज हम बात करेंगे गोलमेज सम्मेलन और अन्य कुछ चैप्टर्स के बारे में। तो फ़िलहाल थोड़ा सा पिछले चैप्टर के बारे में जानते चलते हैं। पिछले लेक्चर में हमने क्या कुछ डिस्कस किया और यह माहौल किस प्रकार से बन गया देश गोलमेज सम्मेलनों का, जिसमें पहली बार ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों को बराबरी का अधिकार देते हुए अपने सम्मुख बुलाया बातचीत करने के लिए। हो क्या रहा था कि देश में आपने देखा कि सावियन कमीशन आया, उसने विभिन्न प्रशासनिक सुधारों के लिए कहा। इसके अलावा नेहरू रिपोर्ट में अलग मांग की गई। उसी समय जिन्ना ने अलग से अपनी चौदह सूत्री मांग रख दी और ठीक उसी समय लाहौर में अधिवेशन होता है जिसमें पूर्ण स्वराज्य की मांग कर दी जाती है। तो इस प्रकार के काफ़ी ज़्यादा देश में जो है वह राजनीतिक माहौल जो है वह परिपक्व होता जा रहा था और विभिन्न प्रकार की मांगें विभिन्न विभिन्न तबकों से उठ रही थी। बी आर अंबेडकर ने भी इसी दौरान जो है दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग करना शुरू कर दिया था। इसी दौरान देश में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया और इस सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय पर ही या समय सविनय अवज्ञा आंदोलन के साथ साथ ही प्रथम गोलमेज सम्मेलन बुलाया गया 12 नवंबर 1930 को। हालांकि इस सम्मेलन में कांग्रेस जो है वह शामिल नहीं होती है, लेकिन फिर भी देश के कुछ अन्य महत्वपूर्ण राजनीतिक पार्टियां इसमें शामिल होती हैं, जिसमें हिंदू महासभा की का नेतृत्व कर रहे थे एम आर जयकर और वी एस मुंजे। निश्चिंत रहिए, सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। फिलहाल यहाँ पर आसानी से आराम से सुनते चलिए। हिंदू महासभा की तरफ से शामिल हुए थे एम आर जयकर और वी एस मुंजे। उदारवादी दल की तरफ से सी वाई चिंतामणि, तेज बहादुर सप्रू। मुस्लिम लीग का नेतृत्व कर रहे थे इस प्रथम गोलमेज सम्मेलन में आगा खां, मोहम्मद शफ़ी, मोहम्मद अली जिन्ना, फजलुल हक। सिख संघ का नेतृत्व कर रहे थे सरदार पूर्ण संपूर्ण सिंह। एंग्लो इंडियन या ईसाई समुदाय का नेतृत्व कर रहे थे के टी पाल। दलित वर्ग का डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और देसी रियासतों के लगभग लगभग 16 प्रतिनिधि या 16 नरेश जो है वह इस प्रथम गोलमेज सम्मेलन में शामिल थे। कुल मिलाकर के इस प्रथम गोलमेज सम्मेलन में नवासी प्रतिनिधियों ने भाग लिया था और इसमें अंबेडकर ने दलित वर्ग के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की भी मांग रखी, लेकिन जो वहाँ पर उपस्थित प्रतिनिधि थे उनमें एकता का अभाव था। इस कारण अंबेडकर की यह मांग जो है नहीं मानी गई या नहीं पूरी की जा सकी थी। फिलहाल आगे चल कर के हमने देखा कि गांधी इरविन समझौता हो जाता है 5 मार्च 1931 को और कांग्रेस उसमें यह स्वीकार करती है कि वह जो है या गांधी जी जो है कांग्रेस की तरफ से यह स्वीकार करते हैं कि कांग्रेस जो है भविष्य में होने वाले गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी।
इसके साथ ही द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होता है 7 सितंबर 1931 से यह द्वितीय गोलमेज सम्मेलन शुरू होता है, जिसमें महात्मा गांधी भी भाग लेते हैं। महात्मा गांधी के साथ इस इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए महादेव देसाई, मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी, घनश्याम दास बिरला और मीराबेन भी गई थी। ठीक है, और कांग्रेस कार्य समिति की ओर से सरोजनी नायडू भी इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए गई थी। परिणाम फिर भी कुछ नहीं निकला। दिसंबर के अंत तक आते आते यह अधिवेशन या यह सम्मेलन भी समाप्त कर लिया गया और इसी समाप्त कर दिया गया। और इसी सम्मेलन के दौरान विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को अर्धनग्न फकीर भी कहा था। अंततोगत्वा गांधी जी 28 दिसंबर 1931 को बम्बई वापस लौट आते हैं और कहते हैं कि मैं खाली हाथ लौटा हूँ, किंतु मुझे संतोष है कि जो ध्वज मुझे सौंपा गया था मैंने उसे नीचे नहीं होने दिया और उसके सम्मान के साथ समझौता नहीं किया। भारत आकर के गांधी जी जो है वह तत्कालीन वायसराय वेलिंगटन से मिलना चाह रहे थे, लेकिन वेलिंगटन ने उनसे मिलने से इनकार कर दिया। परिणामतः गांधी जी ने सविनय अवज्ञा के दूसरे भाग की शुरुआत कर दी या द्वितीय सविनय आंदोलन की शुरुआत कर दी। यह आंदोलन दो वर्ष के आसपास चला था। तुरंत ही जो है इन सभी बड़े कांग्रेसी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था और कुछ खास इस आंदोलन में ऐसा नहीं हुआ था। ठीक है, फिलहाल आगे चल कर के तृतीय गोलमेज सम्मेलन होता है 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 के बीच। लेकिन इसी बीच एक रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा, जो कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा एक सांप्रदायिक पंचायत या सांप्रदायिक अधिनिर्णय या जिसे आप कम्युनल अवार्ड बोलते हैं उसको जारी कर दिया गया 1932 में, जिसके अंतर्गत अब मुस्लिम, सिख और ईसाइयों के साथ साथ दलित वर्ग को भी अल्पसंख्यक मानते हुए उनको हिंदुओं से अलग करते हुए उनको भी पृथक निर्वाचन मंडल का अधिकार दे दिया गया था। इसी समय गांधी जी ने हड़ताल किया, अन हड़ताल क्या, अनशन किया और परिणामतः एक पूना पैक्ट होता है सितंबर 1932 में, जिसमें गांधी जी की तरफ से उनके विभिन्न अनुयायियों या फिर गांधी जी की तरफ से उनके विभिन्न सहयोगियों ने और महा बी आर अंबेडकर ने हस्ताक्षर किया। और इस पूना पैक्ट के पूना पैक्ट में जो है दलितों वर्ग के सीटों की संख्या जो है वह इकहत्तर से बढ़ा करके एक सौ सैंतालीस कर दी गई प्रांतीय विधानमंडलों में, और साथ ही साथ केंद्रीय विधानमंडल में जो सुरक्षित सीटें थी दलित वर्गों के लिए उनकी संख्या में भी 18% की वृद्धि कर दी जाती है। तो इस प्रकार पूना पैक्ट के बाद गांधी जी जो है वह हरिजन उत्थान या हरिजन सेवा के कार्य में लग जाते हैं। उनके द्वारा जो है हरिजन सेवक संघ की स्थापना की जाती है। हरिजन नामक एक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किया जाता है। साथ ही साथ गांधी जी ने 7 नवंबर 1933 में 7 नवंबर 1933 को एक हरिजन यात्रा भी प्रारंभ की थी, जो कि लगभग 9 महीने तक चली थी। इस दौरान गांधी जी ने संपूर्ण देश का दौरा किया था और लगभग 20,000 किलोमीटर की यात्रा की थी। हालांकि उनकी इस यात्रा के दौरान उनका कहीं भी स्वागत नहीं हुआ था। कई स्थानों पर उनको काले झंडे दिखाए गए, उनकी सभाओं को भंग किया गया और उनके विरुद्ध पर्चे बांटे गए थे। आगे चल करके जब यह पूना पैक्ट हो जाता है तो उस कम्युनल अवार्ड की कोई औचित्य या कम्युनल अवार्ड का किसी प्रकार से महत्व नहीं रह जाता है। परिणामतः एक नया गोलमेज सम्मेलन होता है जिसको कहा गया तृतीय या तीसरा गोलमेज सम्मेलन, जिसमें भारत शासन अधिनियम 1935 की भूमिका बांधी जाती है। इसमें एक श्वेत पत्र पर विचार किया गया और इस श्वेत पत्र को लॉर्ड लिनलिथगो की अध्यक्षता में ब्रिटिश संसद के संयुक्त समिति के समक्ष पेश किया गया। इस समिति के रिपोर्ट के आधार पर सैमुअल होर द्वारा भारत शासन अधिनियम हेतु ब्रिटिश संसद में बिल पेश किया गया था। इसी बीच 1934 में कांग्रेस के एक बहुत बड़े भाग ने कांग्रेस के भीतर ही समाजवादी विचारधारा का प्रचार प्रसार करने के लिए एक पृथक दल का नेतृत्व गठन किया या पृथक दल का गठन करने पर बल दिया और इसी उद्देश्य से जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव और मीनू मसानी ने मिलकर के बम्बई में कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना की। इस समाजवादी दल की स्थापना के अगर अन्य सहयोगियों की बात करें तो उसमें अशोक मेहता, अच्युत पटवर्धन और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आदि लोग शामिल थे। ठीक है, तो ये सारी बातें हो गई जो आज फिलहाल हम इस लेक्चर में प्रश्नोत्तर के माध्यम से देखेंगे। तो आइए चलते हैं सीधा प्रश्नों की तरफ और बात करते हैं हमारे पहले प्रश्न के बारे में, जहां पर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था? A Maulana Muhammad Ali, B Maulana Abul Kalam Azad, C Mahatma Gandhi या डी पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है option number A, Maulana Muhammad Ali ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। देखिए, 10 जून तथा 24 जून 1930 को साइमन कमीशन की रिपोर्ट दो भागों में प्रकाशित होती है। राजनीतिक संगठनों ने कमीशन की इस सभी रिपोर्टों को अस्वीकार कर दिया था या सभी सिफारिशों को अस्वीकार कर दिया था और सविनय अवज्ञा का माहौल चल ही रहा था, तो कांग्रेस के प्रमुख नेता जो थे वह जेल में थे और इसी समय ब्रिटिश सरकार ने इस निराशा और असंतोष के वातावरण में 7 नवंबर 1930 को लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन बुलाया, जिसमें नवासी प्रतिनिधियों ने भाग लिया, लेकिन इस प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था।
इस सम्मेलन में भाग लेने वालों में प्रमुख रूप से थे तेज बहादुर सप्रू, श्रीनिवास शास्त्री, मोहम्मद अली, मोहम्मद शफ़ी, आगा खां, फजलुल हक, मोहम्मद अली जिन्ना, होमी मोदी, एम आर जयकर, डॉक्टर मुंजे, भीमराव अंबेडकर और सुंदर सिंह मजीठिया। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है। ए, यह 1930 में आयोजित हुआ था। बी, इसे साइमन आयोग की रिपोर्ट पर चर्चा करनी थी। सी, इसका आयोजन लंदन में हुआ था। या डी, इसमें कांग्रेस प्रतिनिधिमंडल ने भाग लिया था। तो जाहिर सी बात है इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, इसमें कांग्रेस प्रतिनिधिमंडल ने भाग नहीं लिया था प्रथम गोलमेज सम्मेलन में। ठीक है, यह 7 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक चला था प्रथम गोलमेज सम्मेलन। लंदन में संपन्न हुए गोलमेज सम्मेलन में भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया था? A Rao Bahadur Srinivas, B sir Akbar Hydari, C sir A P Petro या डी के टी पाल। तो किसने लिया किया था एंग्लो इंडियन का नेतृत्व या ईसाइयों का? वह किया था ऑप्शन नंबर डी यानी कि के टी पाल ने। देखिए, सेंट जेम्स महल लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था 7 नवंबर 1930 से लेकर के 19 जनवरी 1931 के मध्य, जिसमें नवासी प्रतिनिधियों ने, नवासी भारतीय प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, जिसमें शामिल थे प्रमुख रूप से हिंदू महासभा की तरफ से एम आर जयकर और वी एस मुंजे, उदारवादी दल की तरफ से सी वाई चिंतामणि और तेज बहादुर सप्रू, मुस्लिम लीग का नेतृत्व कर रहे थे आगा खां, मोहम्मद शफ़ी, मोहम्मद अली जिन्ना और फजलुल हक, और सिख संघ का नेतृत्व कर रहे थे सरदार संपूर्ण सिंह। तो एंग्लो इंडियन का नेतृत्व कर रहे थे के टी पाल, दलित वर्ग का नेतृत्व भीमराव अंबेडकर कर रहे थे। फिलहाल इस सम्मेलन में ईसाइयों का नेतृत्व के टी पाल ने किया। सम्मेलन का उद्घाटन ब्रिटिश सम्राट ने किया और इसकी अध्यक्षता ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया गया था? तो डायरेक्ट आंसर कर लेते हैं, 7 नवंबर 1930 को यह सम्मेलन बुलाया गया था और चला था 19 जनवरी 1931 तक। निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? पहला महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, मदन मोहन मालवीय और मौलाना आज़ाद। कूट है ए 1 और 2, बी 1 और 3, सी 1 2 और 3 या डी 1 3 और 4। तो बताइए, चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर सी, एक, दो और तीन। सरोजिनी नायडू, महादेव देसाई, मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी, घनश्याम दास बिरला और मीराबेन गई थे गांधी जी के साथ। गांधी जी इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए राजपुताना नामक जहाज से रवाना हुए थे। ठीक है, चलिए आइए एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चले द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में हिस्सा लिया। इनके अलावा सरोजिनी नायडू, मदन मोहन मालवीय ने भी इस सम्मेलन में हिस्सा लिया था। एनी बेसेंट ने भी इस सम्मेलन में भाग लिया था। गांधी जी के साथ इनके सचिव महादेव देसाई, प्यारेलाल, मीराबेन और देवदास गांधी भी लंदन गए थे। अगला प्रश्न है कि इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? तो डायरेक्ट आंसर करिए, जवाहरलाल नेहरू ने किसी भी गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन द्वितीय गोलमेज निम्नलिखित में से कौन द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? तो डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं ना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो गए, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए, खान अब्दुल गफ्फार खान हो गए, मतलब जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध नेता थे उनके नाम आप जानते चलिए कि उन्होंने भाग नहीं लिया था इस सम्मेलन में। लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में से किस में महात्मा गांधी उपस्थित थे? तो महात्मा गांधी लंदन में आयोजित होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित थे, जो कि 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 के मध्य तक चला था। अगला प्रश्न है कथन और कारण के रूप में। कथन ए है कि जवाहरलाल नेहरू ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। कारण आर है कि गांधी इरविन समझौते में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना अंतर्निहित था। कूट के माध्यम से आपको सही उत्तर देना है। कूट है ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। सी ए सही किंतु आर गलत है और डी ए गलत किंतु आर सही है। फिलहाल डायरेक्ट आंसर भी कर सकते थे हम लोग। जवाहरलाल नेहरू किसी भी गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिए थे। और यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन, 5 मार्च 1931 को गांधी जी और वायसराय लॉर्ड इरविन के मध्य एक समझौता हुआ, जिसे गांधी इरविन समझौता या दिल्ली समझौता या दिल्ली पैक्ट के नाम से जाना जाता है। इसमें कांग्रेस की ओर से गांधी जी ने निम्नलिखित बातों को स्वीकार किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया जाएगा। कांग्रेस निकट भविष्य में होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी। कांग्रेस ब्रिटिश सामानों का बहिष्कार नहीं करेगी और गांधी जी पुलिस द्वारा की गई ज्यादतियों के बारे में जांच की मांग नहीं करेंगे।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने शिरकत की? तो गांधी जी ने 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 के मध्य चलने वाले द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था या उसमें शिरकत किया था। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन ठहरे थे, लंदन गए थे, ठहरे थे, ए जे सेंट जेम्स पैलेस में, बी किंग्सले हॉल में, सी इंडिया हाउस में या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो गांधी जी जब लंदन गए थे तब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तब वह किंग्सले हॉल में ठहरे थे। यह एस एस राजपुताना नामक जहाज से इस सम्मेलन में शामिल होने के लिए लंदन पहुँचे थे और वहाँ पर किंग्सले हॉल में किंग्सले हॉल में ठहरे हुए थे। इसी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को अर्धनग्न फकीर भी की संज्ञा भी दी थी। अगला प्रश्न है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एक प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी बंबई से लंदन जिस पानी के जहाज में गए थे उसका नाम था, तो उसका नाम था एस एस राजपुताना। निम्नलिखित में से किस गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रतिनिधियों ने प्रथम बार भाग लिया था? तो एक ही बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था और वह था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, जिसका आयोजन किया गया था 7 सितंबर 1931 से लेकर के 1 दिसंबर 1931 के मध्य। और इस सम्मेलन में भी कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि महात्मा गांधी ही गए थे और महात्मा गांधी के साथ इनके अन्य सहयोगी भी गए थे, जिनमें शामिल थे मदन मोहन मालवीय, महादेव देसाई, देवदास गांधी, प्यारेलाल, घनश्याम दास बिरला और मीरा बेन। साथ ही साथ सरोजिनी नायडू और एनी बेसेंट भी इसमें भाग लेने गई थी, जो जिसमें कि एनी एनी बेसेंट कह रहा हूँ, सरोजिनी नायडू जो है वह कांग्रेस कार्य समिति की ओर से गई थी, न कि संपूर्ण कांग्रेस की तरफ से। ठीक है, तो फिलहाल अगला प्रश्न देखते हैं। थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लें, क्या कुछ खास है नहीं वैसे। वही गांधी जी का स्टेटमेंट है, जब वह 28 दिसंबर 1931 को बम्बई के तट पर उतरे थे तो उन्होंने कहा था कि यह सच है कि मैं खाली हाथ लौटा हूँ, किंतु मुझे संतोष है कि जो राष्ट्रीय ध्वज मुझे सौंपा गया था उसे मैंने नीचे नहीं होने दिया और उसके सम्मान के साथ किसी भी प्रकार का समझौता नहीं किया। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ कहाँ से भारत लौटे थे? तो ये खाली हाथ भारत से लौटे थे लंदन से। क्या क्या प्रश्न ये लोग भी पूछते हैं और हम लोग को भी याद करना पड़ता है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस प्रकार असफल रहा? ए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, बी डोमिनियम स्टेटस प्रदान करना, सी सत्ता हस्तांतरण की तिथि या डी सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्थगन। <clears throat> चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर ए, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का मांग करने के कारण, बी आर अंबेडकर के मांग करने के कारण इस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गतिरोध उत्पन्न हो गया था। परिणामतः यह सम्मेलन जो है बिना किसी नतीजे पर पहुंचे ही रोक दिया गया था। देखिए, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से प्रारंभ होकर के 1 दिसंबर 1931 तक चला था, जिसमें दलित नेता भीमराव अंबेडकर ने दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग की, जिसे गांधी जी ने अस्वीकार कर दिया। अंततः सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व पर गतिरोध के कारण ही यह सम्मेलन 1 दिसंबर 1931 को समाप्त घोषित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है कि उस भारतीय का क्या नाम था जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? A B R Ambedkar, Mahatma Gandhi, Mohammad Ali Jinnah या तेज बहादुर सप्रू। तो भीम बी भीमराव अंबेडकर कह रहा हूँ, बी आर अंबेडकर वैसे एक ही बात थी, या भीमराव अंबेडकर या बी आर अंबेडकर, इन्होंने पहले, दूसरे और तीसरे तीनों ही गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो बी आर अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि 1930 से 32 की अवधि में भारत और ब्रिटेन के राजनेताओं की लंदन में हुई बैठकों का प्रायः प्रथम, द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन के रूप में उल्लेख किया जाता है। उनका उसी रूप में उल्लेख गलत होगा, यानी कि पहले, दूसरे और तीसरे गोलमेज सम्मेलन के रूप में उल्लेख उनका गलत होगा, क्योंकि ए इनमें से दो में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग लिया, बी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को छोड़कर जिन भारतीय दलों ने भाग लिया उन्होंने पूरे भारत का नहीं वर्गीय हितों का प्रतिनिधित्व किया था, बी बी नहीं सी ब्रिटेन की लेबर पार्टी सम्मेलन के बीच में ही हट गई थी और सम्मेलन की कार्यवाहियां पक्षपातपूर्ण हो गई थी, अथवा डी ये तीनों अलग-अलग सम्मेलन नहीं थे, अपितु यह एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में संपन्न हुई। ये है आईएएस का प्रश्न। जहाज से जा रहे हैं, कौन सा जहाज है, कौन सा क्या है। फिलहाल जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। देखिए, हम पढ़ते जरूर हैं, पहला सम्मेलन हुआ, दूसरा सम्मेलन हुआ, तीसरा सम्मेलन हुआ, लेकिन यह सम्मेलन नहीं, यह सत्र थे। प्रथम सत्र हुआ, द्वितीय सत्र हुआ और तृतीय सत्र हुआ था। ठीक है, माने कि एक ही सम्मेलन जो है वह तीन भागों में संपन्न हुआ था। ठीक है, बाकी के बाकी अन्य तीनों कथन जो है वह गलत है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया था। कांग्रेस को छोड़कर जो अन्य दल शामिल थे वह कहीं न कहीं और किसी न किसी रूप में भारत का नेतृत्व कर ही रहे थे, और ब्रिटेन की लेबर पार्टी जो है वह कभी भी पीछे नहीं हटी थी इस गोलमेज सम्मेलन से। <clears throat> चलिए देखिए, सम्मेलन में, गोलमेज सम्मेलन में भारत में राजनीतिक सुधारों तथा साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर वार्ता के लिए इस सम्मेलन को बुलाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में से किसका प्रतिनिधित्व तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। ठीक है, यह द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब से कब तक चला था? तो 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 के मध्य चला था। ठीक है, देखिए प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 के मध्य लंदन में आयोजित किया गया था, जिसमें भारतीय उदारवादी दल, मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, दलित वर्ग, व्यापारी वर्ग और रजवाड़ों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, किंतु कांग्रेस इसमें शामिल नहीं हुई थी। वहीं दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चला। इसमें कांग्रेस जो के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी जी ने हिस्सा लिया था, जबकि तीसरा गोलमेज सम्मेलन जो है वह 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक चला था और कांग्रेस ने इस सम्मेलन का बहिष्कार किया था। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 में आयोजित हुआ था? तो 1932 में तीसरा गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 के मध्य। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया? ऑप्शन है ए प्रथम, द्वितीय, तृतीय या डी सभी में भाग लिया, अथवा ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो फिलहाल जो सही आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर, बताइए कौन सा है, ई उपर्युक्त में से एक से अधिक सम्मेलनों में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। कांग्रेस ने पहले और तीसरे सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न इस चैप्टर से यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में डॉक्टर अंबेडकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग रखी। दूसरा, पूना पैक्ट में स्थानीय निकायों तथा सिविल सेवाओं में दलित वर्गों के प्रतिनिधित्व के लिए विशेष उपबंध रखे गए थे। और तीसरा, तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन जो है वह सही है। ऑप्शन है ए केवल एक और दो, बी दो और तीन, सी एक और तीन या डी एक दो और तीन।
चलिए, तो जो सही आंसर है वह सामान्य सा है, ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही हो जाएगा। भीमराव अंबेडकर जो है वह सभी स्थितियों में दलितों के लिए विशेष प्रतिनिधित्व की मांग करते रहे थे और इस कारण जब पूना समझौता हुआ था तो भीमराव अंबेडकर को पूरी तरीके से संतुष्ट करने का प्रयास किया गया था। सिविल सेवाओं और स्थानीय निकायों में दलितों को इस आधार पर आरक्षण दिया गया था कि यदि वे ऊपर यदि वे निर्धारित योग्यता रखते हैं तो उनके लिए कुछ स्थान आरक्षित रहेंगे। निर्धारित योग्यता का मतलब कि जैसे कि मान लीजिए कि फ़िलहाल सिविल सेवा के लिए ग्रेजुएशन जो है वह अनिवार्य है, तो वह यदि ग्रेजुएट हैं और तब वह सिविल सेवा की परीक्षा दे रहे हैं तो निश्चित रूप से उनको कुछ न कुछ आरक्षण जरूर प्रदान किया जाएगा। ठीक है, और तृतीय गोलमेज कांग्रेस ने पहले और तीसरे दोनों ही गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। ठीक है, भाग लिया था सिर्फ और सिर्फ दूसरे गोलमेज सम्मेलन में। फिलहाल यहाँ देखिए, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में डॉक्टर अंबेडकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचक निर्वाचन मंडल की मांग रखी थी। कांग्रेस ने प्रथम और तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया। पूना पैक्ट में प्रावधानित था कि स्थानीय निकायों के चुनाव या लोक सेवाओं में नियुक्ति के लिए दलित वर्ग के सदस्यों के लिए कोई निर्बंध आरोपित नहीं किए जाएंगे तथा इनमें दलित वर्गों के उचित प्रतिनिधित्व के लिए अपेक्षित शैक्षिक अर्हताओं के अधीन रहते हुए हर संभव प्रयास किया जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल यह चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है। बात कर लेते हैं अगले चैप्टर सांप्रदायिक पंचाट और पूना पैक्ट के बारे में, या सांप्रदायिक अधिनिर्णय और पूना पैक्ट के बारे में, या कम्युनल अवार्ड और पूना समझौते के बारे में, अथवा गांधी अंबेडकर समझौता और सांप्रदायिक अधिनिर्णय के बारे में। तो चलिए चलते हैं सीधा प्रश्नों की तरफ। थोड़ी बहुत पृष्ठभूमि और भूमिका हमने इसकी देख ही ली है। हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक अधिनिर्णय घोषित किया? A Ramsay MacDonald, B Stanley Baldwin, C Neville Chamberlain या डी विंस्टन चर्चिल। तो सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा की गई थी तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा, जब सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के लिए जो है वह विवाद हो गया था गांधी जी और अंबेडकर के मध्य, तो बाद में रैमजे मैकडोनाल्ड के अंतर्गत जो है एक समिति का गठन कर दिया गया था इस विषय पर विचार करने के लिए, जिसके आधार पर आगे चल करके रैमजे मैकडोनाल्ड ने इस सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा कर दी थी। फिलहाल एक्सप्लेनेशन देखते हैं। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में विभिन्न संप्रदायों एवं दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल के विषय पर किसी भी प्रकार की सहमति जो है वह नहीं बन पाई थी। अतः इस समस्या के निदान के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड को प्राधिकृत किया गया।
आगे चल करके 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडोनाल्ड ने अपने सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा की, जिसे ही सांप्रदायिक पंचाट या कम्युनल अवार्ड भी कहा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के द्वारा पहली बार एक पृथक निर्वाचक समूह बनाया गया, ए मुसलमानों के लिए, बी भारतीय ईसाइयों के लिए, सी एंग्लो इंडियंस के लिए या डी अछूतों के लिए। चलिए, तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, अछूतों या दलित वर्ग के लिए सांप्रदायिक पंचाट में एक पृथक निर्वाचक समूह बनाया गया था। देखिए, रैमजे मैकडोनाल्ड ने 16 अगस्त 1932 को सांप्रदायिक अधिनिर्णय प्रस्तुत किया, जिसके अंतर्गत प्रत्येक अल्पसंख्यक समुदाय के लिए विधानमंडलों में कुछ सीटें सुरक्षित कर दी गईं, जिनके सदस्यों का चुनाव पृथक निर्वाचन मंडलों द्वारा किया जाना था। मुसलमान और सिख तो पहले से ही अल्पसंख्यक माने जाते थे, अब इस नए कानून के अंतर्गत दलित वर्ग को भी अल्पसंख्यक मानकर उनको हिंदुओं से अलग कर दिया गया था। अगला प्रश्न है जो कि कथन और कारण के रूप में है, जिसमें कथन ए है कि ब्रिटिश सरकार ने अगस्त 1932 में सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की, कम्युनल अवार्ड, ठीक है, गूगल ट्रांसलेट। कारण आर है कि इसके तहत प्रत्येक अल्पसंख्यक समुदाय के लिए विधानमंडलों में कुछ सीटें आरक्षित की गई, जिसके लिए सदस्यों का चुनाव पृथक निर्वाचक मंडलों से होता था। नीचे कूट का प्रयोग करते हुए आपको सही उत्तर चुनना है। कूट है ए, ए तथा आर दोनों सही हैं और ए का सही स्पष्टीकरण आर है। बी, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु ए का सही स्पष्टीकरण आर नहीं है। सी, ए सही किंतु आर गलत है और डी, ए गलत किंतु आर सही है। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है, यह हमने कई बार लगातार देखा। मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट ने किसे पृथक चुनाव क्षेत्र एवं आरक्षित सीटें आवंटित नहीं की थी? मुसलमानों को, सिखों को, अनुसूचित जातियों या बौद्धों को। देखिए, मुसलमान और सिखों के लिए पृथक निर्वाचक क्षेत्र और आरक्षित सीटें चली आ रही थी, इन्होंने अनुसूचित जातियों के लिए दे दिया था। आगे चल करके इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बौद्धों को किसी प्रकार का भी अलग से पृथक चुनाव क्षेत्र या आरक्षित सीट नहीं दी गई थी। 16 अगस्त 1932 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की, जिसमें पृथक निर्वाचन पद्धति को न केवल मुसलमानों के लिए जारी रखा गया अपितु इसे दलित वर्गों पर भी लागू किया गया।
इसके तहत मुसलमानों, ईसाइयों, सिखों, आंग्ल भारतीय तथा अन्य के लिए पृथक निर्वाचन पद्धति की सुविधा प्रदान की गई। ध्यान दीजिएगा, जो केवल प्रांतीय विधानमंडलों पर ही लागू थी, ठीक है। और बौद्धों को पृथक चुनाव क्षेत्र एवं आरक्षित सीटें इसके तहत नहीं आवंटित की गई थी। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने पहला आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था? ए कम्युनल अवार्ड के समय, कलकत्ता के दंगों के समय, जलियांवाला बाग दुर्घटना के समय या दिल्ली दंगों के समय। तो दिए गए विकल्पों में से जो सही आंसर है वह है option number A, Mahatma Gandhi ने अपना पहला आमरण अनशन जो है वह कम्युनल अवार्ड के समय आरंभ किया था। ठीक है, देखिए गांधी जी ने अपना पहला आमरण अनशन, आमरण अनशन यानी कि फास्ट अनटू डेथ, ठीक है, 20 अगस्त 1932 को यरवदा जेल में रहते हुए ब्रिटिश प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक निर्णय या कम्युनल अवार्ड के विरुद्ध प्रारंभ किया, जो कि 24 सितंबर को अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों के मध्य पूना समझौते के साथ ही समाप्त हुआ था। और इस समझौते को ब्रिटिश सरकार द्वारा सम्मति प्रदान किए जाने के बाद ही 26 सितंबर 1932 को गांधी जी ने अपना अनशन तोड़ा था। ठीक है, 24 सितंबर को पूना समझौता हुआ और 26 सितंबर को गांधी जी ने अपना आमरण अनशन तोड़ा, जब ब्रिटिश सरकार ने इस पूना समझौते को मान्यता प्रदान कर दी। अगला प्रश्न है कि 1932 में महात्मा गांधी ने मरण पर्यंत उपवास, वही आमरण अनशन, प्रधानतया इसलिए किया कि ए गोलमेज सभा भारतीय राजनीतिक आकांक्षाओं को संतुष्ट करने में असफल हुई, बी कांग्रेस और मुस्लिम लीग में मत भिन्नता थी, सी रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा की, या डी उपर्युक्त में से ए बी सी कथनों में से कोई भी सही नहीं है। तो फिलहाल जो सही आंसर है वह है option number C, Ramsay MacDonald के सांप्रदायिक अधिनिर्णय या कम्युनल अवार्ड की घोषणा के कारण ही गांधी जी ने आमरण अनशन किया था। फिलहाल अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें निर्धारित की गई थी? ए चौहत्तर एवं किसको क्या बोलेंगे सेवेंटी नाइन, क्रमशः इकहत्तर एवं एक सौ सैंतालीस, क्रमशः अठहत्तर एवं अस्सी और क्रमशः अठहत्तर एवं उनहत्तर। चलिए देखिए इसका जो सही आंसर है ना वह है ऑप्शन नंबर ए, इकहत्तर सीटें जो हैं सांप्रदायिक अवार्ड में प्रदान की गई थी, जबकि जब पूना समझौता हुआ तो दलितों के लिए प्रांतीय विधानसभाओं में एक सौ सैंतालीस सीटें आरक्षित की गई और साथ ही साथ केंद्रीय विधानमंडल में भी सामान्य वर्ग की सीटों में से 18% जो सीटें थी वह दलित वर्गों के लिए आरक्षित कर दी गई थी। यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन में सांप्रदायिक अवार्ड में प्रांतीय विधानमंडलों में दलितों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या जो थी वह थी इकहत्तर, जिसे पूना पैक्ट में बढ़ा करके 148 कर दिया गया। इसके तहत मद्रास की 30 सीटें, सिंध सहित बम्बई की 15 सीटें, पंजाब की 8, बिहार और उड़ीसा की 18-18, मध्य प्रांत की 20 सीटें, असम की 7 सीटें, बंगाल की 30 और संयुक्त प्रांत की 20 सीटें दलितों के लिए आरक्षित की गई थी। साथ ही साथ केंद्रीय विधानमंडल में भी सामान्य वर्ग की सीटों में 18% जो सीटें थी वह दलित वर्गों के लिए आरक्षित कर दी गई थी। पूना पैक्ट संबंधित था ए दलित वर्ग से, हिंदू मुस्लिम एकता से, संवैधानिक प्रगति से या शैक्षिक सुधार से। तो डायरेक्ट आंसर कर सकते थे हम लोग, पूना पैक्ट जो है वह दलित वर्ग से संबंधित था। नेक्स्ट, पूना समझौते का उद्देश्य था, तो पूना समझौते का उद्देश्य था दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना। अगला प्रश्न है कि पूना पैक्ट ने कम्युनल अवार्ड के उद्देश्य को धराशायी कर दिया। कारण आर है कि उसके माध्यम से संसद एवं विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के सीट आरक्षण का मार्ग प्रशस्त हो गया। नीचे दिए कूट से आपको सही उत्तर चुनना है। कूट है ए तथा आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है, बी ए तथा आर दोनों सही हैं परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, सी ए सही परंतु आर गलत है और डी ए गलत परंतु आर सही है। तो डायरेक्ट आंसर इसका भी हम लोग आसानी से कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही है। पूना पैक्ट ने कम्युनल अवार्ड के उस पृथक करने वाले उस बांटो और राज करो के उद्देश्य को धराशायी करते हुए विधानमंडल में जो है या विधानमंडल का विधानसभाओं में जो है अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए सीटों को आरक्षित करने का मार्ग जो है वह प्रशस्त कर दिया था। देखिए, 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडॉनल्ड ने अपने सांप्रदायिक निर्णय में कम्युनल अवार्ड की घोषणा की। इसके तहत मुसलमान, यूरोपियों और सिखों के साथ साथ दलित वर्गों के लिए भी पृथक निर्वाचन मंडल का प्रावधान किया गया। अंततः 24 सितंबर 1932 को पूना में एक समझौता हुआ जिसमें दो शर्तों के आधार पर संयुक्त निर्वाचन मंडल बनाए जाने के संबंध में सहमति हुई। दो शर्तें क्या थी? तो पहली, विभिन्न प्रांतीय विधानमंडलों में दलितों के लिए 148 सीटें आरक्षित की गईं या एक सौ सैंतालीस, ठीक है, एक सौ सैंतालीस अड़तालीस, कुछ किताबों में सैंतालीस लिखा है, कुछ किताबों में 48, ठीक है। जबकि सांप्रदायिक अधिनिर्णय में केवल इकहत्तर सीटें ही थीं। और दूसरी शर्त थी केंद्रीय विधानमंडल में सामान्य वर्ग की सीटों में से 18% सीटें जो है वह दलित वर्गों के लिए आरक्षित की गई। अगला प्रश्न है कि श्री बी आर अंबेडकर एवं गांधी जी के मध्य एक समझौता हुआ जो कहलाता है पूना समझौता।
अगला प्रश्न, पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे तो पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे गांधी जी और उनके सहयोगियों ने। चूंकि यहाँ सहयोगी नहीं है तो हम कह सकते हैं गांधी जी और अंबेडकर ने पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे। यह पूना समझौता 24 सितंबर 1932 को हुआ था। देखिए, सांप्रदायिक अधिनिर्णय के विरुद्ध गांधी जी के आमरण अनशन के बाद पूना समझौता 24 सितंबर 1932 को हस्ताक्षरित हुआ। इस समझौते पर गांधी जी के समर्थक और अंबेडकर ने हस्ताक्षर किए, जबकि गांधी जी ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए थे। सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा के पश्चात निम्नलिखित में से किसे संपादित किया गया? तो सांप्रदायिक अधिनिर्णय की घोषणा के बाद पूना समझौता किया गया था। निम्नलिखित में से किसने ऐतिहासिक 1932 के पूना समझौते पर हस्ताक्षर नहीं किए थे? B R Ambedkar, Madan Mohan Malviya, C Rajagopalachari या फिर मोहनदास करमचंद गांधी। तो गांधी जी तो जेल में थे। सही आंसर है option number D, Mahatma Gandhi ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए थे। समय था 24 दिसंबर 1932, दिन था शनिवार, शाम को 5 बजे पूना समझौता हस्ताक्षरित हुआ। कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं, बस डेट याद रखिएगा कि जो डेट थी वह थी 24 सितंबर 1932 की। दलित वर्ग की ओर से डॉक्टर अंबेडकर ने और हिंदू जातियों की ओर से पंडित मदन मोहन मालवीय ने इस पर हस्ताक्षर किए। M M Jayakar, Devdas Gandhi, Vishwas, Rajbhoj, P Balu, Gavai, Thakkar, Solanki, Tej Bahadur Sapru, G D Birla, Rajagopalachari, Rajendra Prasad, Rao Bahadur, Srinivas, M C Raja, C V Mehta, Bakhale और कामत इस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले अन्य हस्ताक्षरकर्ता थे। मैं फिर से एक बार सभी का नाम आप लोगों को बोल देता हूँ। <clears throat> सर्वप्रथम डॉक्टर अंबेडकर और मदन मोहन मालवीय ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किया। उसके बाद M M Jayakar, Devdas Gandhi, Vishwas, Rajbhoj, P Balu, Gavai, Thakkar, Solanki, T V Sapru, G D Birla, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, Rao Bahadur, Srinivas, M C Raja, C V Mehta, Bakhale और कामत इस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले अन्य हस्ताक्षरकर्ता थे और इनके साथ साथ बम्बई में अन्य अनेक लोगों ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किया। सी राजगोपालाचारी ने ही सी राजगोपालाचारी ने इस समझौते पर अपने हस्ताक्षर के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से अपनी कलम भी बदल ली थी। अगला प्रश्न है कि 1932 में पूना समझौ पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई। इसके अध्यक्ष थे A Jagjivan Ram, Ghanshyam Das Birla, B R Ambedkar या अमृतलाल ठक्कर। चलिए, तो हरिजन सेवक संघ के जो प्रथम अध्यक्ष हुए वह हुए जी डी बिड़ला, घनश्याम दास बिड़ला।
पूना समझौते 1932 के बाद महात्मा गांधी की रुचि सविनय अवज्ञा आंदोलन में नहीं रही। अब वह पूरी तरीके से अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन में रुचि लेने लगे थे, क्योंकि परिणाम भयानक होने वाला था। अगर इस पर काम न किया जाता तो देश एक और <clears throat> भाग में बंटने के लिए धीरे-धीरे तैयार हो रहा था। तो गांधी जी ने अपना रुख मोड़ा और वह अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन में जुड़ गए और इसी के साथ अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना हुई, जिसका नाम परिवर्तित कर हरिजन सेवक संघ कर दिया गया और जी डी बिरला इसके प्रथम अध्यक्ष बने थे। चलिए <clears throat> अगला प्रश्न है कि ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग बाद में जिसका नाम बदलकर हरिजन सेवक संघ हुआ, इसके प्रथम अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो अभी अभी हमने देखा इसके प्रथम अध्यक्ष थे घनश्याम दास बिरला या जी डी बिरला। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि 1932 में स्थापित अखिल भारतीय अछूत विरोधी लीग के प्रथम प्रेसिडेंट थे A B R Ambedkar, Amritlal Thakkar, G D Birla या मोहनदास करमचंद गांधी। डायरेक्ट आंसर भी किया जा सकता था ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जी डी बिरला जो है वह अखिल भारतीय अछूत विरोधी लीग या बताइए हरिजन सेवक संघ के प्रथम अध्यक्ष थे। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, सी नारायण गुरु या डी विवेकानंद। तो अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना जो है वह महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी और इसके प्रथम अध्यक्ष थे घनश्याम दास बिड़ला। देखिए, महात्मा गांधी ने अखिल भारतीय हरिजन संघ या हरिजन सेवक संघ की स्थापना 1932 में की थी। 1933 में उन्होंने साप्ताहिक पत्रिका हरिजन का प्रकाशन भी प्रारंभ किया और अखिल भारतीय हरिजन संघ का अध्यक्ष गांधी जी ने घनश्याम दास बिड़ला को बनाया था। अगला प्रश्न है कि हरिजन सेवक संघ का पूर्व नाम था A All India Anti Untouchability League, B All India Depressed Classes Association, C Depressed Classes Association for Social Reform या डी एसोसिएशन ऑफ अनटचेबल। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number A, Harijan Sevak Sangh का पूर्व में नाम था All India Anti Untouchability League, Akhil Bharatiya अस्पृश्यता विरोधी लीग। इसकी स्थापना गांधी जी ने 30 सितंबर 1932 को की थी। डेट याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, समय याद रखिएगा 1932। अगला प्रश्न है कि दलित वर्गों का संघ स्थापित किया गया था, तो दलित वर्गों का संघ स्थापित किया गया था बताइए किसके द्वारा? हाँ, तो ऑप्शन ही नहीं है ना। चलिए, A doctor B R Ambedkar के द्वारा, बाबू जगजीवन राम द्वारा, सी एन एस काज, एन एस काजरोलकर द्वारा या डी महात्मा ज्योतिबा फूले द्वारा।
चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर बी, दलित वर्गों का संघ या डिप्रेस्ड क्लासेस लीग की स्थापना जो है बाबू जगजीवन राम ने की थी, जबकि भीमराव अंबेडकर ने, यहाँ देखिए, दलित वर्गों का संघ या depressed classes league, depressed, depressed class league की स्थापना बाबू जगजीवन राम ने की थी, जबकि all India schedule caste federation की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने 1942 में की थी और all India depressed classes association की स्थापना 1926 में एम सी राजा की अध्यक्षता में की गई थी। ठीक है, सभी को ध्यान दीजिएगा, फिर से बता देता हूँ। डिप्रेस्ड क्लास लीग या दलित वर्गों के संघ की स्थापना जगजीवन राम ने, all India schedule caste federation की स्थापना बी आर अंबेडकर ने और all India depressed classes association की स्थापना 1926 में एम सी राजा के द्वारा की गई थी। इसी के साथ इस चैप्टर का अंतिम प्रश्न है, यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं लेकिन अस्तर नहीं? A doctor B R Ambedkar, B Mohammad Ali Jinnah, C V D Savarkar या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है ऑप्शन नंबर ए। यह कथन जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का है। उन्होंने कहा था कि महात्मा गांधी जो है वह क्षणिक भूत की भांति मात्र धूल उठाते हैं लेकिन अस्तर नहीं। देखिए, 14 अगस्त 1931 को बम्बई में महात्मा गांधी से वार्ता के दौरान डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था कि इतिहास बताता है कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं लेकिन अस्तर नहीं। यह वक्तव्य उन्होंने दलितों की स्थिति के बारे में गांधी जी के विचारों से मतभेद के कारण कहा था। और फिर जब ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडॉनल्ड ने दलितों के लिए अलग से कम्युनल अवार्ड घोषित करते हुए उनको पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया तो गांधी जी ने 20 सितंबर 1932 से आमरण अनशन शुरू कर दिया। अंततोगत्वा 24 सितंबर को अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों के मध्य समझौता होता है, जिसे पूना समझौता कहा गया, जिसकी अनुमति या जिसको अपनी सम्मति ब्रिटिश सरकार ने 26 सितंबर 1932 को दी और इसके साथ साथ गांधी जी का आमरण अनशन भी समाप्त हुआ। ठीक है, तो इसी के साथ यह चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट और अगले चैप्टर के बारे में बात करते हैं, जिसका नाम है कांग्रेस समा, कांग्रेस समाजवादी पार्टी या कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, जिसका गठन 1934 में किया गया था। इसके महासचिव थे जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव इसके प्रथम अध्यक्ष थे। फिलहाल आइए डायरेक्ट प्रश्न करते हैं, इसके बारे में हमने बात की हुई है। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई ए दिल्ली में, बी नासिक, सी पटना या डी लाहौर।
चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है option number C, Congress Socialist Party की पहली बैठक पटना में संपन्न हुई थी। दरअसल मई 1934 में पटना में कांग्रेस समिति की बैठक हो रही थी और उसी बैठक के दौरान ही इन सदस्यों ने अलग से एक बैठक की जिसमें All India Congress Socialist Party की स्थापना को औपचारिक मान्यता दी गई और अक्टूबर नवंबर 1934 के दौरान बंबई में इसकी नीतियां और इसकी कार्यप्रणालियों को तय किया गया। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुई वर्ष मई 1934 में। अगला प्रश्न, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी या कांग्रेस समाजवादी पार्टी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसने ब्रिटिश माल के बहिष्कार और करों के अपवंचन या इवेजन की वकालत की। दूसरा, यह सर्वहारा वर्ग का अधिनायकत्व स्थापित करना चाहती थी। और तीसरा, इसने अल्पसंख्यकों तथा दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की वकालत की। कूट है ए केवल एक और दो, बी केवल तीन, सी एक दो और तीन या डी कोई नहीं। चलिए, जो सही आंसर है इसका वह है option number D, Congress Socialist Party या कांग्रेस समाजवादी पार्टी ने निम्नलिखित में से कोई भी कार्य नहीं किया था। ठीक है, फिलहाल आइए एक्सप्लेनेशन से देखिए। देखिए, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी ने ब्रिटिश उत्पादों तथा करों के बहिष्कार का समर्थन किया था, न कि करों के अपवंचन का। अपवंचन क्या होता है जरा गूगल करके देखिएगा एक बार। फिलहाल कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के नेता समानता के आधार पर समाजवादी समाज की स्थापना करना चाहते थे। सर्वहारा वर्ग का अधिनायकत्व स्थापित करना इनका लक्ष्य नहीं था। यह जो है सर्वहारा वर्ग की स्थापना करने का लक्ष्य जो है वह मार्क्सवाद का है। ठीक है, मार्क्सवाद वर्ग संघर्ष की बात करता है। और कांग्रेस समाजवादी पार्टी ने अल्पसंख्यकों तथा दलित वर्गों के लिए भी पृथक निर्वाचन क्षेत्र की वकालत नहीं की थी। ठीक, नेक्स्ट और अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस समाजवादी दल का प्रमुख नेता था? A M N Roy, Ganesh Shankar Vidyarthi, B C Pattom Thanu Pillai या डी आचार्य नरेंद्र देव। तो जो सही आंसर है वह है option number D Acharya Narendra Dev Congress Socialist Party या कांग्रेस समाजवादी पार्टी, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के प्रमुख नेता थे। यह इसके प्रथम अध्यक्ष भी थे। ठीक है, देखिए कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना मई 1934 में की गई थी। इसके संस्थापक अध्यक्ष थे आचार्य नरेंद्र देव और संस्थापक महासचिव थे जयप्रकाश नारायण। इसमें शामिल अन्य सदस्य थे अशोक मेहता, अच्युत पटवर्धन, मीनू मसानी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, पुरुषोत्तम विक्रम दास, यूसुफ मेहराले, गंगा शरण सिंह और कमला देवी चट्टोपाध्याय आदि अन्य लोग इस दल में शामिल थे।
नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि 1934 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की गई थी। तो 1934 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की गई थी जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। अगला प्रश्न है कि वर्ष 1934, इसको एक्सप्लेनेशन की उतनी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वर्ष 1934 में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी का संयोजक कौन था? A Acharya Narendra Dev, B Achyut Patwardhan, C Jayaprakash Narayan या डी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। चलिए, तो जो सही आंसर है इसका वह है option number C Jayaprakash Narayan, ठीक है। देखिए यहाँ पर 1934 में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी के संयोजक थे जयप्रकाश नारायण। इसके संस्थापकों में जयप्रकाश नारायण, नरेंद्र देव, अशोक मेहता आदि प्रमुख रूप से शामिल थे। जयप्रकाश नारायण को पार्टी का महासचिव और आचार्य नरेंद्र देव को अध्यक्ष चुना गया। इन नेताओं ने युवा वर्ग को कम्युनिस्ट प्रभाव या कम्युनिस्ट पार्टी की ओर जाने से रोकने के लिए कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन किया गया था द्वारा जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव के, ठीक। नेक्स्ट, जयप्रकाश नारायण इस पार्टी से जुड़े थे, तो जयप्रकाश नारायण कांग्रेस समाजवादी पार्टी या कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे, जिसमें शामिल अन्य सदस्य थे योगेंद्र शुक्ला, मीनू मसानी, आचार्य नरेंद्र देव जो कि इसके अध्यक्ष भी थे, अशोक मेहता, अच्युत पटवर्धन, राम मनोहर लोहिया, पुरुषोत्तम विक्रम दास, यूसुफ मेहराले, गंगा शरण सिंह, कमला देवी चट्टोपाध्याय और आदि अन्य लोग। अगला प्रश्न है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे A Jayaprakash Narayan, Satyabhakt, C M N Roy या डी सुभाष चंद्र बोस। तो बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे जयप्रकाश नारायण, ठीक है। यह बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना से भी जुड़े हुए थे, जिसका गठन जो है गंगा शरण सिंह के द्वारा किया गया था और इसमें शामिल अन्य लोग थे रामवृक्ष बेनापुरी और रामानंद मिश्र आदि अन्य लोग। अगला प्रश्न, लोकनायक के नाम से किसे जाना जाता है? ए महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण या बाल गंगाधर तिलक। तो लोकनायक के नाम से जयप्रकाश नारायण को जाना जाता है। देखिए, जयप्रकाश नारायण को लोकनायक नाम से भी जाना जाता है। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और अरुणा आसफ अली के साथ मिलकर के गुप्त रूप से भारतीय जनता को संगठित किया था।
<clears throat> और 5 जून 1974 को इन्होंने पटना के गांधी मैदान पर भी संपूर्ण क्रांति, यानी आज़ादी के बाद की बात हो रही, वहाँ पर इन्होंने संपूर्ण क्रांति का आह्वान भी किया था। मरणोपरांत इनको वर्ष 1999 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट और अगला प्रश्न है कि जयप्रकाश नारायण को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक, लोकनायक नहीं, लोकमान्य, लोकमान्य। चलिए, जो सही आंसर है वह ऑप्शन नंबर बी है। ठीक है, देखिए सब लोक लोक है, कंफ्यूज मत करिएगा कभी भी। ठीक है, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक थे और जयप्रकाश नारायण लोकनायक थे। जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई थी? तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक की उपाधि दी गई थी। जयप्रकाश दिवस कब मनाया जाता है? जनवरी 1946 में, फरवरी 1946 में, मार्च 1946 या अप्रैल 1946। चलिए, तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, जयप्रकाश दिवस जो है वह अप्रैल 1946 में मनाया गया था। दरअसल इसी दिन यह जेल से छूटे थे। अप्रैल 1946 में जयप्रकाश नारायण की रिहाई के लिए जयप्रकाश दिवस मनाया गया। इस दौरान पटना के बांकीपुर मैदान में एक जनसभा भी हुई, जिसमें राजनीतिक बंदियों को जेल में रखने के सरकारी नीति की आलोचना और जयप्रकाश के रिहाई की मांग की गई थी। नेक्स्ट और इस चैप्टर और इस लेक्चर का अंतिम प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, 1936 में हस्ताक्षरित बम्बई मैनिफेस्टो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्शों के प्रतिपादन का विरोधी था। दूसरा, इसको समस्त भारत से वृहद व्यापारिक समुदाय का सहयोग मिला था। आपको बताना है कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या डी न तो एक और न ही दो। बहुत ध्यानपूर्वक सुनिएगा, कभी-कभी ऐसे प्रश्न मिलते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, एक और दो। बम्बई मैनिफेस्टो था क्या? तो बम्बई में 21 उद्योगपति आपस में मिलते हैं जो समाजवादी आदर्शों के विरोध में एक घोषणा करते हैं, ठीक है, जिसको कहा गया मैनिफेस्टो, या बम्बई में मिले थे तो वह हो गया बम्बई मैनिफेस्टो। ठीक, अब देखिए मई 1936 में बम्बई के 21 उद्योगपतियों ने बम्बई मैनिफेस्टो पर हस्ताक्षर किया। <clears throat> यह मैनिफेस्टो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्शों के प्रतिपादन का विरोधी था, जैसा कि नेहरू ने लखनऊ अधिवेशन में कहा था। इस मैनिफेस्टो को वृहद व्यापारिक समुदाय का भी समर्थन मिला हुआ था। ठीक है, तो फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। अपने अगले लेक्चर में हम प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडल के गठन आदि के बारे में देखेंगे। तो फिलहाल के लिए धन्यवाद।